एक बार फिर से आप सबका स्वागत है सिंग आड़ोजोन के नए एपिसोड में दोस्तों आज हम बात करेंगे दुनिये की सबसे सस्ती इलेक्रिक स्कूटर जो की भारत में लाउंच कर दिया गया है और इसको लाउंच करने वाली कंपनी और नहीं सबसे ज़ादा सस्ता स्मार्टफोन लाउंच किया था टू नाइनटी न्रीज में डिटेल जो स्टार्डप था स्टार्डफ कंपनी डिटेल उसने ही इस स्कूटर को लाउंच किया है और इसको कह सकते हैं कि जो स्पैसिफिकेशन प्राइस में आपके तार शेयर करना है हम कह अपनी की वेबसाइट detail.com से खरीच सकते हो इस model का नाम रखा गया है detail easy अगर हम इनकी specification की बात करें तो यहाँ पर 48 watt 12 ampere का lfp battery pack दिया गया है lfp battery pack जो कि अपनी long life के लिए जाना जाता है यह बड़ी अच्छी बात है कि यहाँ पर 48 watt 12 ampere का lfp battery lfp battery को इस्तमाल किया गया है motor की बात करें दो बड़ी basic सी है जो कि जनली इस category में यही रहता है 250 watt की BLDC motor top speed 25 km की आपको मिलने वाली है हम कह सकते हैं कि किसी दा के license की requirement नहीं यहाँ पर रहेगी charging time 7-8 hours में full charge हो जाएगी range की बात करें वो बिलकुल ठीक ठाक है 60 km की आपको यहाँ range मिलने वाली है सभी तरह की lights यहाँ पर LED आपको मिलेगी disc brake नहीं है drum brakes आपको यहाँ पर मिलेगी अगर हम बात करें license की requirement नहीं तो किस तक का restoration charges भी इस पर नहीं लगेगा कंपनी का target है कि इसको जादता जो younger है जो अभी मलब कह सकते है 15-16-17 साल के वो इसको इसको इस्तमाल कर सकते हैं कि tuition work के नजदीक उनने जाना है किसी काम के लिए market जाना है aged person है उनके लिए ठीक है इवन जो अगर हम बात करें commercial है जो कर्याना store है food delivery है अपने आसपास 3-4-5 km तक अगर delivery है तो उनके लिए भी एक better option रहेगी price के इसाब से और range के इसाब से फिलाल अब starting में तीन colors में available है black, white and red starting में as a promotion एक helmet भी free दिया जा रहा है helmet भी आप इनके color के साथ match कर सकते हो आपको option रहेगी detail easy cheapest electric scooter basically इसको हम एक low speed electric scooter कह सकते हैं सबसे बड़ी अच्छी बात लगी मुझे जो इसमें LFP battery को इस्तमाल किया गया है मैं काफी scooter में देखता हूँ के price भी जादा है सब कुछ ठीक है उसका लेकिन battery basic जो lithium and batteries इस्तमाल की जाती है जबकि LFP battery lithium iron phosphate battery अपनी long life के लिए जाना जाता है कम से कम 5 साल आप tension free होके इसको धरले से यह battery कहीं जाने वाली नहीं है सबसे बड़ा benefit तो यही था जो आपके साथ मैं share कर रहा हूँ यह था overall update अभी जादा और कोई update निकल कर नहीं आया है आप इसकी website पर जाके book कर वा सकते हैं अगर आपके माम मतलब की यह electric scooter है सस्ता तो है ही फिलाल आज के लिए तना ह जाए हिंद